हेलो गेमर्स, क्या हाल चाल है? स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Minecraft Survival Series में। तो लास्ट वीडियो में हमने बनाया था अपना आयरन फार्म। यस, काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। And iron farm efficiently work इसलिए भी कर रहा है कि यार अपने बेस के काफ़ी ज़्यादा करीब है, तो जब भी मैं बेस के आसपास रहता हूँ तो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। मैं भी जब मैं दूर जाता हूँ तब वर्क नहीं करता होगा इतना, I know, but क्योंकि एफ के रहना शायद ज़रूरी है इसके लिए, पता नहीं मुझे सही से, अब धीरे धीरे पता चल जाएगा जैसे जैसे टाइम निकलेगा तो कितने स्टेक्स जमा हो रहे हैं। तो मैं एक बार बताता हूँ आपको। तो ऑलमोस्ट थ्री स्टेक्स होने वाले हैं, टू एंड हाफ स्टेक्स हो गए हैं। तो जब भी आयरन की ज़रूरत पड़ेगी तो हमें माइन करने नहीं जाना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है ये। तो ये तो हो गया आयरन फार्म। अगर आपने नहीं देखा है कि ये मैंने आयरन फार्म कैसे बनाया था, वैसे काफ़ी ज़्यादा ईजी था यार, मेरे को तो बहुत जल्दी से बन गया था। तो लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वहाँ जाके आप ज़रूर से देख लीजिएगा कि कैसे बनाया ये आयरन फार्म। एंड बहुत सारी चीज़ें जल्दी से जल्दी करनी है यार, मुझे अपना घर भी कंप्लीट करना है, तो मैं भी नेक्स्ट वीडियो से पहले मैं कंप्लीट कर दूं एंड एक बार आपको पूरा दिखा दूं कि किस तरह से बना है। तो उससे पहले ये जो एक्सपी फार्म है ना यार, ये इतना अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। मैं सोच रहा था कि एक स्पाइडर एक्सपी फार्म बना दें, क्योंकि अपने को माइन शाफ्ट तो मिली हुई है, वहाँ पे स्पाइडर स्पॉनर भी हैं, तो देखते हैं अगर बना सकते हैं तो बना दूंगा मैं, ताकि यार यहाँ पे तो रिसोर्सेज काफ़ी कम है। जब से एक्सपी फार्म बनाया ये सिर्फ आप टोटल इतने ही रिसोर्सेज थे, कुछ खास मिला नहीं है इस एक्सपी फार्म से। तो बहुत सारे प्लान्स है फ्यूचर के लिए एंड बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। तो अब बात करते हैं आज के वीडियो की, आज क्या करने वाले हैं। तो ये एरिया मैंने पूरा क्लियर करा है यहाँ से, बहुत मेहनत लगी, बहुत टाइम लग गया है इसमें, बहुत सारे शावल्स टूट गए मेरे। एंड ये वाला एरिया मैंने चूज़ किया है, यहाँ पर हम बनाने वाले हैं अपना automatic wool farm. यस, तो सबसे पहले तो मेरे को सिल्क टच लगानी पड़ेगी अपनी पिकेक्स के ऊपर। तो पिकेक्स एक तो अपनी फॉर्चून वाली है उस पर नहीं लगा सकता, जो सेकंड वाली पिकेक्स है उसके ऊपर सिल्क टच लगा लेते हैं। तो इस पे लगाने वाला हूँ मैं एफिशिएंसी, अनब्रेकिंग एंड मेंडिंग तीनों है, तो इसके ऊपर सिल्क टच लगा लेते हैं, क्योंकि अपने को ग्रास ब्लॉक्स चाहिए होंगे एंड आगे भी काफ़ी काम आने वाली सिल्क टच तो ज़रूरी भी है। इसका नाम भी सिल्क टच रख देते हैं ताकि एक फॉर्चून वाली हो गई और एक सिल्क टच वाली हो गई। तो आज के वीडियो में अपन बनाने वाले हैं पांच कलर के वुल फार्म। बाकी आगे जाके I think fifteen sixteen कुछ होते हैं, तो धीरे धीरे करते जैसे जैसे मुझे डाई मिलती रहेगी मैं बनाता रहूँगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एंड सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि यार मुझे ट्रेडिंग करनी है विलेजर्स के साथ, क्योंकि एमरल्ड मतलब ट्रेड करने के लिए मेरे पास सिर्फ पेपर ही है मतलब खास, तो थोड़े बहुत ऑटोमेटिक फार्म्स बन जाएंगे तो अच्छी खासी ट्रेडिंग कर सकूंगा मैं विलेजर्स के साथ एंड थोड़ी अच्छी खासी प्रोग्रेस हो सकेगी अपनी। तो मैं भी इन फ्यूचर अपन जो है बना देंगे ऑटोमेटिक फार्म भी बना देंगे जिससे अपने को कैरेट एंड पोटेटोज मिल सके। तो फिलहाल के लिए अपन बनाने वाले हैं वुल फार्म।
तो मैंने यहाँ पे जगह कर दी है, यहाँ पे किस तरह से बनाने वाले अपन वुल फार्म यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं। फर्स्ट वुल फार्म, तो यहाँ पे अपन लगाने वाले का चेस्ट। चेस्ट लगाने के बाद इसके जस्ट पीछे अपने को लगाना है हॉपर, जो कि कनेक्टेड होना चाहिए चेस्ट के साथ। नाउ इस हॉपर के ऊपर लगानी है एक रेल, ताकि अपन माइन कार्ट विथ हॉपर लगा सकें। तो इसके ऊपर इस तरह से रखना है, साइड में होना चाहिए जैसे मैंने लगाया, एंड then आप रेल को निकाल सकते हो। तो एक बार मैं रेल को निकाल लेता हूँ, अगर नहीं वर्क करेगा तो फिर से रेल के ऊपर लगा देंगे। मैं भी कुछ प्रॉब्लम्स आ जाए तो वहाँ पे देखना पड़ेगा। तो यहाँ से एक बार मैं एरिया को पैक कर देता हूँ यहाँ से, ताकि ये जो माइन कार्ट विथ रेल है ना, सॉरी माइन कार्ट विथ हॉपर, तो ये साइड से ना निकल जाए, तो इसको पैक करना ज़रूरी है। वैसे पैक करना ही पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे भी डर्ट लगा देते हैं। अब क्या करना है, यहाँ पे अपने को ग्रास ब्लॉक्स लगाने हैं। तो माइन कार्ट जहाँ पे है वहाँ पे, एक सेकेंड, नहीं नहीं गलत कर रहा हूँ मैं, मेरे को एक हाइट पे जाना पड़ेगा। मेरे को लगा यहाँ नीचे नीचे से लगाने पड़ेंगे, बट नहीं, फिर से हाइट पे जाना पड़ेगा। तो शिप जो अपन लेके आएंगे वो खड़ी रहेगी माइन कार्ट के जस्ट ऊपर, एंड उसके जस्ट बैक साइड पे अपने को लगाना है डिस्पेंसर। तो एक बार तो मैं यहाँ पे ग्रास ब्लॉक लगा देता हूँ, इसको कवर कर लेते हैं। इस ब्लॉक के ऊपर रहेगी शिप, एंड इसके जस्ट बैक साइड पे अपने को लगाना है, एक सेकंड कहाँ गया मेरा डिस्पेंसर। तो डिस्पेंसर के अंदर शेयर आ जाएगा तो वो वुल को कट कर देगा शिप के ऊपर से। तो यहाँ से अपने को एक ग्लास ब्लॉक और लगाना है, तो एक यहाँ पे भी लगा देते हैं, पूरे सारे कॉर्नर्स कवर कर लेते हैं। देन उसके बाद अपने को क्या करना है, ग्लास लेना है और प्लेटफॉर्म बनाना है ताकि शिप जो है यहाँ से बाहर ना जा सके। तो एक डिस्पेंसर के ऊपर भी लग जाएगा एंड यहाँ पे भी दो लग जाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक भी एक ही लगा रहा हूँ एक बार। तो एक बार अपने को शिप लेके आने पड़ेगी, उसके बाद इसको पूरा कवर कर लेंगे। नाउ अब अपने को लगाना है ऑब्जर्वर। तो एक बार इसको मैं कवर कर लेता हूँ पूरा, ये डन। तो ऑब्जर्वर लगेगा जस्ट डिस्पेंसर के नीचे, तो इसको तोड़ लेते हैं। ओके, नाउ अब लगाना है यहाँ पे अपने को ऑब्जर्वर। तो इसका मुंह आप देख लेगा ना, अगर आप भी बना रहे हो तो सेम इसी तरह से रहना चाहिए। तो इसको सामने की तरफ, ओके, तो इस तरह से दिखना चाहिए। जो डॉट है ना ये अपनी साइड पे होना चाहिए अगर आप बैक से लगा रहे हो। देन यहाँ पे अपने को ग्रास ब्लॉक लगाना है एंड देन इसके ऊपर अपने को वायरिंग करनी है। तो रेड स्टोन डन। ओके, तो यहाँ पे ये वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो जैसे ही शिप जो है ग्रास खाएगी, ऑब्जर्वर ऑब्जर्व कर लेगा एंड वो डिस्पेंसर पे सिग्नल भेजेगा। तो डिस्पेंसर के अंदर अपन शेयर रखेंगे एंड उससे जो है वो वुल कट कर लेगा। तो जैसे ही वापस से ग्रास ग्रो हो जाएगी तो शिप वापस से ग्रास खाएगी एंड वापस से उसका कट हो जाएगा वुल। तो इसी तरह से ये वर्क करने वाला है। तो कितना एफिशिएंटली वर्क करने वाला है ये तो बाद में देखते हैं। यहाँ पे मैंने एक शिप देखी थी तो उसी को लेके आ जाते हैं अपने बाड़े में। वैसे बहुत सारी शिप हैं बट कोई दिक्कत नहीं है, इसको लेके आ जाते हैं भाई। ऐसे बाहर घूम रही है तो थोड़ा इसको काम पे लगाते हैं। आ जा भाई।
तो घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अंदर मस्त खाना वाना सब मिलेगा वहाँ पे। तो अंडा फोड़ देते हैं एक बार तो। चलो आ जाओ। तो आराम से इस तरह से ला सकते हैं। मैं एक बार एक बना लेता हूँ, उसके बाद चार मैं ऑफलाइन बना लूँगा, कोई नहीं है उसमें। सेम ही मेथड है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है, इतना कोई टफ नहीं है। तो ऑटोमेटिक ही आ जाएगी। तो यहाँ पे ग्लास ले लेता हूँ, थोड़ा सा पीछे जाते हैं। ऑल राइट डन। तो अब इसको अनलीड कर देते हैं, अब ठीक है ना। अब देखते हैं कैसे वर्क करता है। काफ़ी देर हो गई मेरे को अभी तक। ओके ट्रिगर हुआ है, बट क्या प्रॉब्लम हुई? All right okay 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 यार मैं शेयर लाना भूल गया भाई। तो वुल कटेगा कैसे, मैं शेयर तो लाया ही नहीं भाई, नुकसान हो गया है, तो काफ़ी टाइम वेस्ट हो गया मेरा। <laughs> चलो कोई दिक्कत नहीं है, हो जाती है गलती। तो यहाँ पे अपन डिस्पेंसर पे रखना है अपने को शेयर। तो अब जैसे ही नेक्स्ट टाइम ये ग्रास खाएगी ना, तो यहाँ पे इसका वुल जो है शेयर हो जाएगा एंड सीधा जाएगा होपर में, होपर के थ्रू जाएगा अपनी चेस्ट के अंदर। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा अपने को वुल मिलने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा ट्रेड कर सकते हैं अपन। तो रेल अच्छा इसके अंदर चली गई, तो रेल निकाल लेते हैं। चलो देखते हैं वर्क करता है कि नहीं करता है, कितनी देर में करता है वापस। तो बहुत देर हो गई आई थिंक अभी तक ग्रास ग्रो नहीं हुई है। ओके तो ग्रास ग्रो हुई एंड कट गया इसका वुल, बट यहाँ पे एक दिक्कत आ रही है भाई, इसने माइन कार्ट में क्यों नहीं गया ये वुल, ऊपर ही रह गया यार। मेरे को कुछ देखना पड़ेगा। आई थिंक मैं स्टार्ट में बोल रहा था ना यार, इसके ऊपर रेल अगर तोड़ेंगे अपन थोड़ा सा नीचे चला जाएगा ये। तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे पास में एक और बनाता हूँ एंड then उसके ऊपर अपन रेल को तोड़ेंगे नहीं, तो माइन कार्ट विथ होपर के नीचे रेल रहने देंगे। देन देखते हैं कैसा वर्क करता है। अगर दोनों में से जो बेटर वर्क करेगा उसको रखेंगे अपन। ये तो वर्क कर ही नहीं रहा है सही से। ऑलराइट, तो सेकंड स्टेशन भी बना दिया मैंने एंड इसमें मैंने क्या किया है, जो रेलवे लाइन थी वो नहीं हटाई है माइन कार्ट के नीचे से, तो यहाँ पे भी मैं सेम तरीके से कर देता हूँ क्योंकि वो अच्छे से वर्क कर रहा है। तो एक बार एक काम करते हैं, मैं यहाँ से इसको हटाता हूँ चेस्ट को, देन यहाँ से इसको निकाल लेते हैं। मेरे को वापस से बनाना पड़ेगा इसको, तो बना के मैं लेके तो आ गया हूँ। यहाँ पे रखते हैं अपन रेल लाइन, एक सेकेंड शिफ्ट के साथ। नाउ इसके ऊपर रख देते हैं mine cart with hopper. Now अब ये भी अच्छे से वर्क करना चाहिए मेरे हिसाब से तो। तो यहाँ पे फिर से अपन चेस्ट कहाँ गई मेरी, तो चेस्ट लगा देते हैं यहाँ पे। एंड नाउ मेरे हिसाब से अब ये वर्क करना चाहिए। तो तीन आ गए इसके अंदर, इसके अंदर आ गए चार एंड लीड भाई इसको भी निकाल लेते हैं, लीड को भी। तो आई थिंक ये अब अच्छे से वर्क कर रहा है। तो बाकी के मैं वापस कितने थे, चार थे ना, तो वापस रख देता हूँ एक बार के लिए, ताकि मेरे को पता चले कि यार कितने कितने मेरे को मिल रहे हैं वूल यहाँ पे।
ओके, तो अब मैं एक काम करने वाला हूँ कि यहाँ पे दो तो बना दिए अपन ने, अब यहाँ पे तीन और बनाने वाला हूँ मैं। एक सेकंड, ये गलत रख दिया मैंने, थोड़ा सा आगे रख दिया यहाँ पे। इसी लाइन के अंदर तीन बनाने वाला हूँ तो पाँच हो जाएंगे, बाकी के धीरे धीरे अपन बना लेंगे बाद में, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। जैसे जैसे मेरे को दूसरी डाई मिलती रहेंगी वैसे वैसे मैं बनाता रहूँगा। एंड मेरे को देखना ही पड़ेगा कि कितनी तरह की डाई अपन बना सकते हैं यहाँ आसपास, कितने फूल मिल सकते हैं मेरे को। तो लास्ट वाला यहाँ लगा देते हैं, तीन तीन का गैप है इनके अंदर, तो मैं फटाफट से बना देता हूँ, देन मिलता हूँ आपको। ओके गाइस, तो ये पांचों डन हो चुके हैं। फिलहाल तो ये वाइट वूल ही दे रहे हैं। अब मेरे को क्या करना है, इनको डाई करना है। तो पहले देख लेते हैं वर्क कर रहा है। टेन हो गए इसमें, इसमें हो गए एटीन। ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट वर्क कर रहा है यार। तो इसमें थ्री है, इसके अंदर अभी कुछ भी नहीं आया है, एंड इसके अंदर सिक्स है। चलो वर्क सारे कर रहे हैं। एंड सिर्फ एक ही चेंजेस करा है स्टार्ट वाले से अपन ने कि यहाँ पे अपन ने माइन कार्ट विथ हॉपर के नीचे रेल रहने दी है, उसको नहीं हटाई है अपन ने। अगर रेल हटा रहा था मैं तो वो जो वूल कट रही थी ना, वो हॉपर के अंदर जा नहीं रही थी। ओके, तो अपन डाई बना लेते हैं ताकि अपन जो है भेड़ को डाई कर सके एंड उस कलर की अपने को वूल मिल सके आगे जाके। सबसे पहले ब्लैक, तो ब्लैक तो हो गया अपना काम। इंक सेक को वापस रख देते हैं, ये अपने को सिर्फ पानी में से ही मिलती है इंक सेक, तो ये काम तो हो गया। दूसरा मैं सोच रहा था कि एक तो वाइट हो गया, एक ब्लैक हो गया, एक अपन रेड बना लेते हैं, एक येलो ठीक रहेगा, एंड एक आई थिंक मेरे को देखना पड़ेगा कौन सा बनाते हैं। रेड हो गई, एक बना लेते हैं येलो, येलो भी मेरे पास है, तो येलो डाई भी एक ये हो गई, चार हो गई टोटल, एक पाँच, एक और चाहिए मेरे को। तो आई थिंक ग्रीन कल्प नहीं, ग्रीन तो बनेगी यार इससे, कैक्टस से बनेगी। इसको मेरे को स्मेल्ट करना पड़ेगा तब जाके मेरे को ग्रीन डाई मिलेगी। तो मैं इसको स्मेल्ट कर देता हूँ एंड then एक ग्रीन डाई ले देते हैं। तो स्टार्ट के पांच कलर हो गए, white, black, green, red and yellow. तो इस पांच कलर के वूल आने वाली है मेरे पास। तो ब्लैक एंड वाइट तो मेन इसलिए है क्योंकि यार अभी जो मैं ट्रेड कर रहा हूँ विलेजेस के साथ, तो एक बंदा ब्लैक कर रहा है ट्रेड और एक कर रहा है वाइट, तो ये काफ़ी काम आने वाले हैं। बाकी भी मैं भी आगे जाके ट्रेड खुल जाए इनकी भी, तो ये भी काम आ जाएगी। तो चलते हैं फिर अपने भेड़ों की तरफ। वैसे अगर भेड़ को अंदर ले जाने से पहले मैंने उसको डाई किया होता तो काफ़ी ईजी होता। अब तो वूल आने के बाद ही जो है डाई हो पाएंगे, तो मेरे को वहाँ पे खड़ा रहना पड़ेगा एंड वूल आते ही तो शेयर हो जाएगी, तो काफ़ी फुर्ती रखनी पड़ेगी मेरे को। और लग रहा है कि राइट क्लिक दबा के ही रखना पड़ेगा मेरे को। एंड उससे पहले तो यहाँ पे नाइट हो गई, तो पहले मैं सो लेता हूँ। बाकी यहाँ पे क्रीपर वीपर फट गया तो मेरे सारी बैंड बच जाएगी यहाँ पे।
ओके, सबसे पहले इसको डाई करते हैं। तो इसको मैं सोच रहा था कि इसको करते हैं ब्लैक डाई, एंड जो सेकंड वाला है ना वो काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है, तो उसको वाइट रहने देते हैं अपन, क्योंकि वाइट ट्रेड काफ़ी ज़्यादा है। तो एक सेकंड, यहाँ पे नहीं, ऐसे जंप करूँगा मैं तो नहीं होगा, इसके जब तक वूल आएगी नहीं, ये डाई नहीं हो पाएगी, तो वेट करना पड़ेगा। ओके, तो ग्रास तो उग गई है, अब ये खा नहीं रही है। ओके, खाना स्टार्ट कर दिया है मैं, राइट क्लिक। ओके, तो ये हो चुकी है ब्लैक से डाई, तो राइट क्लिक दबा के रखा था। बाकी सभी को भी मैं डाई कर देता हूँ फटाफट से।
A few moments later.
Okay, तो वुल फार्म का काम कंप्लीट हो चुका है। यस, आप देख सकते हो सामने की तरफ काफ़ी ज़्यादा रंग बिरंगा कर दिया है मैंने इसको। मैंने ग्लासेस भी जो है मैंने सेम कलर के ही कर दिए हैं डाई करके, तो सेम दिखेंगे एंड काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। वैसे ब्लैक वाला थोड़ा सा ब्लैक दिख रहा है, सही से नहीं दिख रहा है, बाकी सब सही है। इसके अंदर भी काफ़ी वूल आ गई है, ट्वेल्व इसके अंदर आ गई है। एंड ये जो ब्लैक एंड ये जो मैंने पूरा एरिया जो है रंग बिरंगा किया है ना, इन्हीं वूल से किया है, तो इतनी सारी मेरे को पहले भी मिल गई एंड then बाद में भी दो चार दो चार अभी आना स्टार्ट हो गई है। एंड यहाँ पे मैं सोच रहा था कि यहाँ पे भी अपन जो है ये स्मेल्ट जो स्टोन थे ना, तो इसको यहाँ पे पूरे को कवर कर देते ताकि एक सही से लगे पूरा। तो ऑलराइट, तो इस पूरे एरिया को अपन कवर कर देते हैं स्मूथ स्टोन के साथ, ताकि यहाँ पे आसपास ये जो ग्रीन है ना, ग्रीन ग्रास के साथ मिलके एकदम सेम लग रहा है। तो मेरे पास ख़त्म हो गए, थोड़े से और लेके आता हूँ, तीन और चाहिए होंगे, तीन चार। ऑलराइट, तो यहाँ पे इसको भी कवर कर लेते हैं पूरा। Now it's done. तो अपना पूरा फार्म कंप्लीट हो चुका है। तो भाई दिखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा रंग बिरंगा हो गया है। एंड इस साइड पे बाकी के फार्म भी बना दूंगा मैं, बाकी के कलर के वुल फार्म भी, तो काफ़ी अच्छा लगने वाला है। पंद्रह सोलह कलर हो जाएंगे तो रंग बिरंगा हो जाएगा यहाँ पे। तो मैं लेंटर्न्स लेके आया था, तो यहाँ पे बीच में एक एक लेंटर्न्स भी लगा देते हैं ताकि थोड़ा एरिया चमकेगा नाइट में, डार्क डार्क नहीं लगना चाहिए नाइट में। तो भाई वुल फार्म बनाने में जितनी मेहनत नहीं लगी थी उतनी मेरे को डर्ट हटाने में लगी थी, तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत का काम हो गया था। तो कैसा लग रहा है वुल फार्म ज़रूर से बताइएगा। एंड I hope कि आप लोगों को आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।